So hello and नमस्ते। डिजिटल मार्केटिंग की इस दुनिया में अगर आप Successful होना चाहते हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक गुरु मंत्र देने वाला हूं। हम में से हर कोई डिजिटल मार्केटिंग के क्षेत्र में काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, कोई फ्रीलांसिंग कर रहा है, कोई एफिलिएट मार्केटिंग कर रहा है, कोई वेबसाइट्स बना रहा है, कोई मेरी तरह डिजिटल कोर्सेज बनाकर बेच रहा है। लेकिन जिस हिसाब से हम मेहनत करते हैं उस हिसाब से, उस प्रमाण में हमें सक्सेस नहीं मिल पाती। अगर आप Successful बनना चाहते हैं तो आपको चाहिए एक समूह की ताकत, एक ट्राइब की ताकत। आइए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि एक समूह क्या होता है, एक digital tribe, एक डिजिटल समूह किस प्रकार से आप बना सकते हैं Facebook की मदद से, और ये बनाना कितना जरूरी है इस वीडियो में देखेंगे। आइए आपके साथ मैं अपना माइंड मैप शेयर कर रहा हूं। इस वीडियो में हम तीन चीजों पर फोकस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि एक समूह क्या होता है, एक ट्राइब क्या होती है। उसके बाद हम देखेंगे कि एक digital tribe आप कैसे बनाते हैं, और थर्ड पॉइंट जो आज बताऊंगा वो ये है कि Facebook की मदद से आप ये digital tribe प्रैक्टिकली किस तरह से बना सकते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि एक ट्राइब क्या होती है। एक ट्राइब यानी कि ग्रुप ऑफ पीपल, जब लोग एक साथ आते हैं इन पांच फैक्टर्स के साथ, तब वो समूह कहलाता है, ट्राइब कहलाता है। ये पांच फैक्टर्स कौन से हैं, आइए बता रहा हूं। सबसे पहला, इस समूह का, इस ग्रुप का एक कॉमन गोल होता है, एक कॉमन इंटरेस्ट होता है, एक सेंस ऑफ यूनिटी होती है। इन्हें एक साथ आने के बाद एक तरह की सिक्योरिटी महसूस होती है। एक कॉमन डायलेक्ट होता है, एक कॉमन प्रकार की भाषा होती है जो ये समूह में लोग आपस में बात करते हैं। एक प्रोटेक्टिव लीडर होता है, मेन पर्सन उस ग्रुप का जो इस ग्रुप को बनाता है, चलाता है, और कुछ कॉमन रिचुअल्स और हैबिट्स होती हैं जो इस ग्रुप को एकत्र लाने में और इकट्ठा रखने में हेल्प करती हैं। इन हर फैक्टर को थोड़ा सा डीपली समझने की कोशिश करेंगे। एक समूह, एक ट्राइब तभी बनता है जब एक कॉमन गोल या कॉमन इंटरेस्ट के साथ लोग एक साथ आते हैं। जैसे कि मैंने एक समूह बनाया है digital azadi का। इस समूह में जितने पार्टिसिपेंट्स हैं, जितने मेंबर्स हैं, हम सब एक साथ आए हैं एक कॉमन गोल लेकर। गोल है पैसे कमाना। डिजिटल मार्केटिंग सीखकर, अपनाकर, इसकी मदद से पैसे कमाना, यह हम सब का कॉमन गोल है।
एक सेंस ऑफ यूनिटी है, एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, क्योंकि हम हर किसी का यहां पर digital azadi के अंदर जो मकसद है वो कॉमन है। इसीलिए हम सबको ऐसे लगता है कि एक प्रकार का भाईचारा है, एक प्रकार की सिक्योरिटी है और हम सब एक कॉमन गोल की तरफ ही आगे बढ़ रहे हैं। एक कॉमन डायलेक्ट होता है समूह में। जैसे आपने देखा होगा कि हरे रामा हरे कृष्णा मंदिर के जो लोग होते हैं वो कभी किसी को हाय और हेलो नहीं कहते, वो हरे कृष्णा कहते हैं। कुछ समूह में ओम शांति कहते हैं, कुछ समूह में राधे राधे कहते हैं, कुछ समूह में राम राम कहते हैं। इस प्रकार के कॉमन डायलेक्ट्स आपको इन समूह में देखने मिलेंगे। हर समूह का एक प्रोटेक्टिव लीडर होता है। जैसे कि digital azadi का जो प्रोटेक्टिव लीडर है वो मैं हूं। मैं लीडर हूं और मैं प्रोटेक्ट करता हूं अपनी Community को। मैं हमेशा अपने समूह के लिए अच्छे से अच्छे टूल्स, अच्छी से अच्छी स्ट्रैटेजीज ढूंढता रहता हूं। और अगर कहीं मेरा समूह किसी प्रॉब्लम में आ सकता है, किसी गलत चीज का इस्तेमाल करके, तो उन्हें आगाह करना और उन्हें संभालना ये मेरी जिम्मेदारी है। इस तरह की लीडरशिप होती है एक समूह में। और कॉमन रिचुअल्स और हैबिट्स होते हैं। जैसे आपने देखा होगा हरे रामा हरे कृष्णा वाले जो मेंबर्स होते हैं वो यूजुअली हर संडे को सुबह मिलते हैं, वो संडे दोपहर का भोजन साथ में करते हैं। कुछ समूहों में गुरुवार को शाम को सत्संग होता है, कुछ समूहों में रोज सुबह कोई स्पीच दी जाती है जहां पर हर कोई उपस्थित होता है। इस तरह के कॉमन रिचुअल्स और कॉमन हैबिट्स को लाकर एक समूह बनाया जाता है। यहां पर मुझे ऐसे लगता है कि एक समूह, एक ग्रुप, एक ट्राइब क्या होता है, इसकी मोटा मोटी कॉन्सेप्ट तो अब आपको क्लियर हो ही चुकी है। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कि एक digital tribe को किस तरह बनाते हैं। सबसे पहले अगर आप अपनी ट्राइब बनाना चाहते हैं, अपने लिए एक समूह बनाना चाहते हैं, तो उन्हें अपनी कहानी बताइए। आपकी शुरुआत कैसे हुई, आप डिजिटल मार्केटिंग, जैसे मेरा समूह डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है तो मैं उन्हें बताता हूं कि मेरा बचपन कैसे था, मैं क्या काम कर रहा था, डिजिटल मार्केटिंग से मेरी मुलाकात कैसे हुई और अभी मैं इसे किस तरह से यूज करके पैसे कमा रहा हूं। जब मैं अपनी कहानी बताता हूं तो my vibe will attract my tribe. जब मैं अपनी कहानी बताता हूं तो मेरी कहानी को सुनकर जो लोग प्रभावित होते हैं और जिनके साथ मैं रेजोनेट करता हूं वो digital azadi के पार्टिसिपेंट्स बन जाते हैं, मेंबर बन जाते हैं। तो सबसे पहला स्टेप, अपनी कहानी बताइए। दूसरा, एस्टैब्लिश लीडरशिप। सिर्फ अपनी कहानी बताने से कुछ नहीं होगा। जब आप अपने समूह के लिए सचमुच काम करना चाहते हैं और सचमुच चाहते हैं कि उनकी लाइफ बेटर हो, तो ये वाला जो भाव है आपके अंदर वो आपका समूह देखेगा और आपके साथ जुड़ जाएगा।
वीकली ऑनलाइन मीटअप्स करनी बहुत ज़रूरी होती है। जैसे कि आपने देखा होगा किसी भी समूह में एक ट्रेडिशन होता है, एक फिक्स शेड्यूल होता है। जैसे digital azadi में हर गुरुवार को रात को 9 बजे हम इनर सर्कल मीटिंग करते हैं, जहां सारा परिवार एक साथ आता है। हम कॉमन बातें करते हैं, नई बातें करते हैं। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ रहा है डिजिटल मार्केटिंग में तो वो सॉल्व भी करते हैं। इस तरीके से हमारे वीकली ऑनलाइन मीटअप्स होते हैं। हम कलेक्टिवली एक्शन लेने और इंपैक्ट लाने में बिलीव करते हैं। मैं हर मंगलवार शाम को 7 बजे लाइव ट्रेनिंग देता हूं डिजिटल मार्केटिंग की। हर हफ्ते जो मैं सब्जेक्ट सिखाता हूं ये कलेक्टिवली पूरे परिवार को सिखाता हूं और उसके बाद उन्हें एक्शन लेने के लिए प्रेरित करता हूं in the form of assignment. हर मंगलवार को जो भी मैं सिखाता हूं 2 घंटों में, वो मेरी ट्राइब को अगले एक हफ्ते में पूरा करना होता है। एक असाइनमेंट दी जाती है, होमवर्क कह सकते हैं, एक होमवर्क दिया जाता है और इस तरीके से जो भी मैं सिखा रहा हूं वो 100% मैं उनसे इंप्लीमेंट कराता हुआ आगे आता हूं। जब लोग इसे इंप्लीमेंट करते हैं तब लोगों को रिजल्ट मिलता है, और जब लोगों को रिजल्ट मिलता है ऑटोमेटिकली आपका जो समूह है, आपका जो ट्राइब है, वो वायरल हो जाता है। ज्यादा लोग आना शुरू हो जाते हैं क्योंकि अच्छे रिजल्ट्स आज हर कोई चाहता है। इस तरीके से 5 सिंपल स्टेप्स में आप अपनी digital tribe बना सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप Facebook का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं एक digital tribe बनाने के लिए। 5 इजी स्टेप्स देता हूं। सबसे पहले एक एक्सक्लूसिव Facebook का ग्रुप बनाइए, सिर्फ अपने परिवार के लिए, सिर्फ अपनी ट्राइब, अपनी समूह के लिए। आप इसमें आने वाले जो पार्टिसिपेंट्स हैं इन्हें भरपूर वैल्यू दीजिए, भरपूर कंटेंट दीजिए, जितना नॉलेज आप उन्हें दे सकते हैं वो दीजिए, कुछ भी पीछे मत रखिए। जितना बांटेंगे, जितना नॉलेज देंगे, जितनी वैल्यू देंगे, उतना ही आपके समूह के साथ आपका कनेक्शन जो है वो डीप हो जाएगा और एक ट्रस्ट डेवलप होगा, विश्वास डेवलप होगा। एक बार ये विश्वास डेवलप हो जाए उसके बाद आसानी से आप उन्हें वेबिनार्स में इनवाइट कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट्स या सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं। हम digital azadi में जिन प्रिंसिपल्स पर काम करते हैं उन प्रिंसिपल्स को अगर हम इंटैक्ट रखें तो हम अपने प्रोडक्ट्स और हमारी जो सर्विसेज हम बनाते हैं वो सामने वाले का कोई ना कोई प्रॉब्लम सॉल्व करने वाली होती है। अगर हम हमारे समूह के मेंबर्स के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं तो हमारे मेंबर्स जो हैं वो इससे बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और ज़िंदगी भर आपके साथ बने रहते हैं।
अभी इस वीडियो में मैंने आपको समझाया कि एक समूह क्या होता है, एक डिजिटल समूह किस तरह बनाया जाता है और एक सिंपल Facebook का ग्रुप बनाकर आप कैसे अपनी digital tribe बना सकते हैं। एक digital tribe की ताकत का अनुमान नहीं लगा सकते आप। अगर आपकी ट्राइब में 10,000 लोग आ जाए, उसमें से सिर्फ 1000 लोगों के साथ आप अपना एक ट्रस्ट बना पाए और उन 1000 में से अगर सिर्फ 100 लोग आपके प्रोडक्ट्स ले लें तो भी आप करोड़पति बन सकते हैं। मेरा नाम sandeep bhansali है। मैं डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूं हिंदी में, समझाता हूं कि कैसे डिजिटल मार्केटिंग को सीखकर, अपनाकर हम अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए नए जरिए पैदा कर सकते हैं। ये सब सिखाने के लिए मैंने एक स्कूल, एक समूह बनाया है, digital azadi. और मैं अभी चाहता हूं कि आप अपनी डिजिटल मार्केटिंग सीखने की जर्नी इसी वक्त शुरू करें। इसके लिए मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपना एक फ्री कोर्स आपको ऑफर किया है। इस कोर्स की वैल्यू वैसे 5000 प्लस GST है, लेकिन ये कोर्स मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देना चाहता हूं, सिर्फ इसलिए कि आपने मेरा वीडियो पूरा देखा। मैं चाहता हूं कि आप इस कोर्स को पाइए, इसे लीजिए, इसे देखिए और समझिए कि डिजिटल कोचिंग, डिजिटल ट्रेनिंग क्या होता है, डिजिटल मार्केटिंग आज के समय में कितना इंपॉर्टेंट हो चुका है और कैसे इसे सीखकर आप अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो में कुछ वैल्यू मिली हो तो प्लीज शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हर हफ्ते कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग वैल्यू लेकर मैं आपके लिए आता हूं। Bye bye.